पूरी जिन्दगी एक दूसरे के साथ रहना, सुख दूख में एक दूसरे का सहारा बनना, आखरी दम तक टीके रहने वाला प्यार अगर आपको महसुस करना होगा, तो आज की मूवी का एक्स्प्लेशन आप जरूर देखिए, आज की मूवी का नाम है एम और और यह एकडे एक ओल्ड उमन की उती है, इसका नाम है एना, यहाँ पर उन्हें कुछ लेटर स्वेगर भी मिलती है, जब एक डेट बॉड़ी के पास आते हैं, तब हमें दिखता है कि इसका फ्यूनरल यही हुआ है, यह डेट बॉड़ी ब्लैक द्रेस में इसके आज पास फूल वेगर एक फ्लैश बैक हमें दिखाये जाता है, हमें एना और जॉस दिखाये जाते हैं, यह डोनों हस्बन माइफ ओल्ड हैं और यह डोनों कंसर्ट देखने के लिए आये हुए हैं, जब एक अंसर्ट खतम हो जाता हैं, तब वे एक रूम में जाते हैं जहां पर आर्टिस्ट होत जादा कुछ प्रोफेशनल्स नहीं थे, यह दोनों थोड़े से डर गए होते हैं, एना कही थी अगर हम सोय हुए होंगे और कोई ऐसा करेगा तो मैं डर से ही मर जाओंगी, जोज कहता है कि इसके लिए हम कुछ न कुछ तो करेंगे, जोज आना को कहता है कि आज रात तुम ब बहुत दी टाइम लगाते हैं, यह जब बात करेंगे तो अचनक आना रिस्पॉंस करना बन कर देती हैं, थोमस इसे बात करता है पर यह कुछ भी बोल नहीं रही होती, एक ही जगा पर वेट कर एक ही जगा वह देख रही होती है, जोज डर जाता है, पानी लाता है और इसक चुकी होती है, जोज भी इसके पास जाता है, उसे कहता है कि तुम्हें क्या हुआ था, इसे कुछ भी पता नहीं होता, कि यह फ्रीज हो चुकी थी, जोज इसे सब कुछ समझाता है, इसे अभी बे बिलिव नहीं हो रहा होता, जोज कहता है कि यह सीरियस हो सकता है, हमें ड जरूरत नहीं है, इसे वो बहुत ही फोर्स करती है, इसे वाज़े से डॉक्टर को कॉल नहीं करता, बहुत सारे दिन गुजर जाते हैं, हमें दिखता है कि जॉर्ज की डॉक्टर उसे मिलने के लिए आई हुई है, इसके बच्चों के बारे में कहती है, इसके बच्चे भी प comparison में इसकी daughter और इसका son-in-law इनमें अभी ज़्यादा प्यार नहीं बचाए जब अपने बेटी से पुछता है कि क्या दुम उससे प्यार करती हो यह कही थी कि मुझे पता नहीं है George की बेटी फिर अपनी मदर के बारें बुछती है George कहता है कि उसकी हालत खराब हो गई थी उससे operation की ज़रूरत थी हमने जब operation करवाया तो 5% cases में बहुत ही जादा बुरा हाल हो जाता है इसका case इसमें ही आ गया याने कि Anna की हालत अब खराब हो चुकी है Anna अभी hospital में होती है थोड़े दिन बात हमें दिखता है कि Anna अब घर आ रही है Anna wheelchair में होती है पहले जब यह freeze हो गई थी तब यह doctor के पास जाते तो इससे stroke नहीं आता यह जो इसकी हालत हुई है इससे stroke आने की वज़ेस हुई है इसकी पूरी left side paralyzed हो चुकी है अब Anna घर आ चुक पूरी left side लेकर आता है एना उसे उसके चयाय में बिठाने के लिए उसे बोलती है यह उसे wheelchair से उठाता है और जहां वह हमेशा बैठती थी वह यह उसे बिठा देता है एना उसे कहती है कि कभी भी मुझे hospital में मत लेकर जाना इसको बहुत ही hospital में तकलिफ हुई है और वैसे कभी इस hospital से वह डरती ही है जोज कुछ बोल रहाता है पर यह कहती है कि नहीं तुम कुछ भी नहीं बोलोगे तुम्हारा जो लेक्चर है यह तुम्हारे पास ही रखो तुम मुझे बादा करो कभी भी तुम मुझे hospital में नहीं लेकर जाओगे जब रात होती है तो एना को अ यह उपर नीचे नहीं कर सकता तो इसे help करने के लिए इसकी neighbor की जो wife होती है यह आती है इसे सब कुछ grocery जवेकरा लेकर आती है इसके neighbors इसे बहुत ज्यादा help करते है एना को टॉयलेट करने में शाओर करने में सब जीजों में help लगती है जोज हमेशा उसकी help करता रहता है र एक romantic love story थी तो जैसे मैं रोने लग गया था इस movie का character एक दूसरे से मिलनी पाया तो इसलिए मैं फूट फूट कर रो रहा था जब मैं घर वापस आया तो वहाँ एक लटका था मैं उससे बढ़ा था इसने मुझे पूछा कि क्या हुआ है तो मैंने उसे फिर movie की story बताना एना पुछती है क्यों निवत है कि तुम्हें लगता है कि तुम्हारी image खराब हो जाएगी जोज कहता है कि मेरी image क्या है यह कही थी कि तुम monstrous हो पर कभी-कभी तुम बहुत ही जादा sweet हो next scene में हमें दिखता है कि अना और जॉज दोनों बैठे हुए होते है अना अपनी horoscope read कर रही होती है जॉज से कहता है कि तुम्हें नहीं पढ़ना जाई है इसे हम अपने आपको भी blame करने लग जाते है हमेरे future के लिए इनका जो friend होता है यह मर गया होता है अब जॉज को उस funeral लेकर आता है एना उसे इस funeral के बारे में भुचती है यह कहता है कि जो funeral था यह बहुत ही घटिया था मरने के बाद जो funeral होता है उसमें उसकी family जो सब लोग आते है यह सब को देखकर उसे बहुत ही बुरा लगता है अपने friend को गारता हो देखकर इसे थोड़ा सा भी एना कहती है पर ऐसा नहीं है तुम मेरी जगा नहीं हो जोज कहता है कि हम तुमारे exercise वगरा करवाते है थोड़े दिन में तुम चलने लग सकती हो एना कहती है कि मुझे इस पर जादा बात नहीं करनी है वो फिर sony के लिए जाना चाहती है निगस दिन इनका जो student था जो piano artist पन चुगा है यह इनसे मिलने के लिए आता है यह कहता है कि आज है मैं पैरिस में आया हूँ वो आते होई इनसे मिलने आ गया यह एना से मिलना चाहता है जब एना को यह देखता है तो शौक में होता है एना कहती है कि हम तुमारे CD आज बाही करने वाले थे और तुम ही आ यह कहता है कि मैं भूल गया, मैं आपके लिए वो CD लाने वाला था, यह कहता है कि तुम्हारे success के लिए हम $20 तो contribute कर ही सकते हैं, और फिर इसे पियानो बजाने के लिए कहती है, लगेता है कि मुझे वो धोन अब याद नहीं है, फिर भी यह पियानो बजा देता है, इसके बा कर दिया है कि वो सबने में देखता है, इसके बाद वो अपने नहीं से डिस्टब होकर उठ जाता है, नेक्स दिन एना और जोज को एक लेटर मिलता है, इनकी डॉटर और इनका सानी इनला यह दोनों इन्हें मिलने के लिए आने वाले होती है, एना कहती है, मुझे अभी कि होता है, जब लाद यह दो नसक रिए, वो जोज को उठाती है, वो वे जब ब्याफ़कों यह दो बसने वह दो चीज़ धर धर कर दान?", जलो को यह दो रही होता है, और जब यह dsत डॉज कुछ कुछ रहे होता है, जिशन कहने है, और जब बात्रूंब में जारह घर या और भी खराब हो चुकी है और वो बैड से भी उट नहीं सकती है और वो कुछ बोल भी नहीं सकती एना से मिलने जब उसकी डॉर्टर आती है तो अपने आप ही बड़बर करने लग जाती है उसके लाइफ में क्या चल रहा है वो हाउस बाय करने वाली है यह सब चीजे उस घौकी अब क्या होने वाला है जो आज कहता है कि क्या तुम कह रहे हो कि ह spend में मुझे एना को छोड कराना चाहिए तो यह नहीं होने वाला अगर मैं उसे hospital में भी छोड कराओंगा तो वो old age home चले जाएगी मुझे एना के लिए नहीं चाहिए मैंने उससे वादा किया था कि मैं उसका खैल इस घर में ही रखूंगा जो हास्पिटल में इसकी केर लेते हैं ये सब केर में उसकी यही लेने वाला हूँ एना की केर करने के लिए जब नर्स विगरा आती है तो जो जो जब यह सब सीख लेता है ये एक दिन बेठा हुआ होता है तो इमेजिन करता है कि एना फिर से प्यानो बजाने लग गई है ये एना को खाना खिलाता है पर ये ज़्यादा खाना नहीं खाती जब पानी पिला रहा होता है तो पानी भी नहीं पीती इसे as a object उसे वो treat करती है next scene में हमें देखता है कि जोज का neighbor उसे सब सबजे वेगरा देने के लिए आता है जाते जाते neighbor कहता है कि तुम दोनों को देखकर हमें बहुत ही inspired feel होता है जिस तरह से जोज एना की care करता है ये देखकर इनका love देखकर इसे बहुत inspired मैंसुस होता है जोज जरा जब बहार जा कर आता है तो वंदर आने के बाद उसे एक कबूतर उनके घर में दीखता है खेड की वेगराव खोलता है उसे बहार फिक देता है एना की जो new character करती थी वो अच्छे से उसे treat नहीं करती थी फ्रैंक फिर उसे fire कर रहाता है ये कहती है कि मैरे इस professional career में कभी मुझे complaint नहीं आई है जोज उसे कुछ खेह नहीं रहा होता ये चिट गई होती है जोज फिर कहता है कि जिस तरह से तुम मेरी wife को treat कर रही थी मैं चाहता हो कि जब तुम बोड़ी हो जाओगे तब कोई तुम्हें इसी तरह से treat करे इसको सब वो पैसे देता है और निकाल देता है जोज अना को खाना खेला रहता था है तो ये खाना को खा नहीं रही होती पानी भी पीने रही होती जोज फिर उसे कहता है कि अगर तुम पानी करा नहीं पी होगी तो मैं होस्पिटर में रख दूंगा ये फिर एक बड़ी से सीप लेती है और सब कुछ बाहर निकाल देती है थोड़े दिनों बाद इनकी डॉटर इनसे मिलने के लिए आती है ये एक सब्प्राइस्ट विजिट होती है वो फादर से बात करती है मदर के बारे में पुछती है जोज कहता है कि उसकी हालत बहुत ही खराब है ये कुछ कहे भी नहीं पाती और पेन में ही रहती है कभी-कभी हसने लग जाती है तो कभी-कभी अचनक रोने लग जाती है कभी-कभी घंटों तक वो पेन में रहती है जॉज ने एना को रूम लॉक करकर दिया होता है इस पर इसकी बेटी चीट जाती है जॉज कहता है कि उसे तुम से नहीं मिलना है वो फिर रियलाइज करता है कि यह गलत है और अभी बेटी को अपने मदब से मिलने देता है डॉज से बुछती है कि अब क्या हमें इसके बारे में कुछ सिरियसली बात करनी चाहिए जॉज कहता है कि अभी तब जैसे चल रहा था वैसे ही चलने वाला है तुम इसमें कुछ भी कर नहीं सकती मैं एना को हस्पिटल में नहीं डालने वाला तो क्या फिर तुम इसकी care करोगी अब इस सिन यहींड हो जाता है जोज एना के लिए बहुत जादा effort लेता है यह बोलने बाती तो इसके लिए बोलने की practice वो लेता रहता है हर रात वो practice करते है वो गाना गाता है और यह भी गाना गाने के कोशिश करती है जोज इसके लिए बहुत effort लेता है पर फिर भी एना को अभी जीना ही नहीं होता वो खाना पिना कुछ भी नहीं कर रही होती है एक दिन बहुत घंटे हो जाते है और फिर भी एना पेन मी होती है यह चिलना रही होती है और कह रही होती है कि यह दर्द में है जॉज फिर उसके पास आकर बेट जाता है वो अपने बच्पन की और एक स्टोरी उसे सुनाता है वो कहता है कि मैं जब छोटा था तो एक समर कैम में मुझे भेजा गया था यह जो कैम था एक गर से बहुत ही दूर था और मैं फिर वापस नहीं जा सकता था इस समर कैम पे वो जब गया तो बहुत ही एथलेटिक टाइप था इन बच्चों से बहुत सारी एक्जरसाइज वो करवाते थे और इसके बाद इन्हें खाना भी अच्छे से नहीं मिलता था जोज कहता है कि एक दिन मुझे खाना पसंद आया तो मैं बहुत ही रोने लग गया था मैं मेरी मदर को लिटर्स लिखता था इस लिटर्स पर मैं स्टार्स बनाता था मेरे लिटर्स मेरी मदर बहुत ही समार कर रखती थी एक दिन फिर में बहुत बिमार पड़ गया मुझे कॉरांटाइन में रखा गया मेरी महजर मुझे मिलने के लिए आई पर अंदर काश था हम एक दूसरे से बात नहीं कर पाए हम एक दूसरे के पास तो थे पर एक दूसरे से बात नहीं कर पा रहे थे यही यह story खतम कर देता है अपनी पीलो हाथ में लेता है और Anna की मूँपर लगाता है Anna की सास बन हो जाती है और हो मर जाती है Anna और वो एक दूसरे से अब वो पास से फिर भी बात नहीं कर पाए एक दूसरे से वो connect नहीं हो पा रहे है Anna बहुत ही पहन में है होते हैं, जो respect मरे हुए आदमी को मिलनी चाहिए, वो नहीं मिल पाती है, इसलिए अपनी wife का funeral वो इसी घर में कर देता है, इसके बाद हमें दिखता है कि वो letter लिख रहा है, letter लिखते हुए एक कबुतर वहा जाता है, ये कबुतर घर से बाहर नहीं जा रहा होता, एक को cloth लेत करता है, इसके जो wife थी, ये trapped हो जुकी थी, थोड़ी सी तकलिफ इसने अपनी wife को दी थी, पर इसके बाद इसने अपनी wife को free कर दिया है, ऐसा उसे लगता है, नेक सिन में George एना के साथ घर से बाहर जा रहा है, ये हमें दिखाया गया है, ये symbolically represent करता है, कि आना कि मर जाने क के बाद George भी इसके साथ मर गया है, इसने भी suicide कर लिया है, ये ही ये movie end हो जाती है, आपको ये ending sad लग सकती है, पर ये ही सही ending है, एना अगर जिन्दा रहती, तो वो बहुत ही pain में रहती, और वो ही चाहती थी, कि अब उसी जिन्दा नहीं रहना है, उसे किसी पर भी बोज बनना है, फ्रैंक को इससे प्रावलम ने थी, वो उसे बोज नहीं समझता था, वो उसके लिए सब कुछ करने के लिए ready था, पर जब एना को बहुत ही pain होने लग गया, वो मैसा दर्द में रहने लग गये, तब उसे उसने free कर दिया, उसके साथ ये भी मर गया, इतने साल ए प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा, बहुत सारी एससी beautiful movies लेकर आते रहे तो दो प्लीज इस चानल को सब्सक्रेब पर दीजे, और बेर नोटिफेशन आइकन भी दमाना मत भूलिए, हम फिर से मिलेंगे एक नवी movie के साथ, तब तक के लिए thank you, और आप अपने आ